लेकिन बारा तारी्क को यह आप रिक्वस्ट कर रहे हैं कि हम जा कर देखेंगे पीरपाशे का बंगला ही सही उनकी भी हम देखेंगे उनको भी ज्यारत करेंगे क्योंकि हमारा बोलना क्या है उस दिन बहुत से लोग रहेंगे उसके बावजोत भी जो है कुछ लोगों की, और उपन नसीब हो टल्टी पॉइंट एंडिफिन सेंटर सलाम अदाप नमस्ते आज हम हमारे पार्टी के तरफ से कुछ हमको फिकर हो गई बारात तारीक के बारे में इसलिए हम जरूरी समझे के तैसेंदर मेंटम को एक हम मेमरेंटम देना किस बात की लिए कि बारात तारीक के दिन यहां पुर्गराम हो रहा है हालांके डीसी साप कई लोगों को बसो कलीयान आने के लिए कई महाराज्ञ को मना किये थे उसके बावजुद की परमिशन मिलकर पूरी गराम हो रहा है कोई बात में हो ने दीजिए मगर इशू क्या है पीर पाशा का बंगला हज़र पीर पाशा रहमातुला अलाई का बंगला यह बंगला जो कई सौधियों से कई सौध सालों से बसो कल्यान के अंदर है और यहां पर बसो कल्यान के लोग जो भी हैं तमाम आपस में भाईयों के जिसे हैं हर हैंदू, मुस्लिम, सिक्षिक, साथ जो भी यहां पर हैं सब एक दूसरे भाईयों के जिसे सा रहते हैं उसके रहने के बावजुद आज तक बसो कल्यान के अंदर कभी उनके मुझसे या हमारे मुझसे यह लफज नहीं उठा कि पीर पाशा का बंगला अनुमा मंदप है हलागे जामदार साथ यहां पर बसो कल्यान में दस साल रह कर गए और उन्होंने 10 टर्म कहा कि यह नहीं है अनुमा मंदप नहीं है यह पीर पाशा का बंगला है और कई ही सौमी और कई महाराज भी वो भी बोल रहे हैं कि नहीं है उसके बावजूत भी जो है कुछ लोगों की कुछ सौमीयों की कुछ मुत्याओं की कहां पर भी अपने जेगे पर बैट कर वो नुज बना कर वीडियो वाक्साप पर डाल रहे हैं कि यहां पर है देखने दीजिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं नौप साब को चलो कोई बात नहीं है रिक्वेस्ट किये आप अच्छी बात है वो आपकी और नौप साब की मर्जी है अगर उनों आने आपको देते हैं या आप परमिशन मिलता है मगर यही कारी यही काम आप जो है एक महिना पहले एक दो चार मुत्यागों के दस बारा दिने बढ़े होकर जाकर नौप साब से परमिशन लेकर सुकून से देखकर आ सकते थे या एक आठ पनला दिन के बाद में उसके बाद में भी आप जा सकते थे लेकिन बारा तारिक रहे हैं कि हम जाकर देखेंगे पिरपाशे का बंगला ही सही उनकी भी हम देखेंगे उनको भी जियारत करेंगे क्योंकि हमारा बोलना क्या है उस दिन बहुत से लोग रहेंगे मालूम में क्या हजारों में होंगे सबों में कितने लोग रहेंगे अगर उतने लोग वहां पर जाएंगे कुछ माहल बदल गया तो बसो कल्यान का सूख चैन आप तक जो अमन है वो खराब होंगा हमको इस बात की बहुत फिकर है इसलिए हम तैसिलदार मेडम से डीसी साब से सबसे सबसे सीम साब से भी रिक्वेस्ट करते हैं कि बसो कल्यान का जो माहल है वो ऐसे ही बने कर रहेना यह अच्छा है बसो कल्यान के लिए देखिए अभी यहां पर हमको इस बात की खुशी है कि बसो कल्यान में अनुमामंडब का काम शुरू हो गया है अनुमामंडब यहां पर बन रहा है उसके बावजुद आप लोग अबजेक्शन कर रहे हैं तो यहां का क्या अ आपके अनुममंटब लिजाकर वहां बनाने वाले हैं क्या करने वाले हैं आप लोगों को भी खुशी होना हमको खुशी है कि हमारे बसों के लिए अनुममंटब बन रहा है अभी काम चालू हने के बाद में आप लोग अब्जेक्शन करते हैं और इस चीज़ को उठा रहे त अब्जेक्शन करते हैं हालां के हमारे डिस्ट्रिक्ट के MP साब वहां के MRSाब जुलों से पुर से लिए निकालने के बाद में हालाद बतल गए वही बात की हमको बसों के लिए हैं के हाला खराब नहीं होना इसलिए हम तमाम जो हमरे पार्टी के जुम्चार सदर, नायब स और हमारे मास्टर साहब संजो सुगनेर जो भी हमारे पूरी टीम है यूद की ये मिलकर एक मेमरोंट हमाद दिये हैं कि बसों के लिए उनके लिए हाला अच्छे रहना हमेशा साजगार रहना इतना कहिते हैं मैं अपने बात को खतम करता हूँ